असलामों अलेकुम फ्रेंट्स मेरा नाम है फरुख और आप देख रहे हैं फरुख टिप्स हैं ट्रिक्स गाइज आज की इस वीडियो में हम एम्प्लिफायर की हमिंग की प्रॉब्लम को सॉल्फ करेंगे और इस एम्प्लिफायर को मैंने खुद डिजाइन की और इसका लिं तो गाइज हम जल्दी से इसके स्क्रूज को उपन कर लेते हैं गाइज मैंने सारे स्क्रूज को उपन कर लिया है और अब हम इसके टॉप कवर को रिमॉव करेंगे गाइज यह हमारे एम्प्लिफायर का इंटर्नल सर्कृट है यह हमारा ट्रांसफोर्मर यह हमारी बेस ट्रैबल कंट्रॉलिंग किट वोलियम बॉटन्स ब्लुटूथ यूएसबी उनिवेट्सल और गाइज यह हमारी स्टूडियो अम्प्लिफायर की किट है और अब हम को प्लेय करने लगे हैं हमने वॉल्यूम स्लो कि और हमें फटपन की वाज जो है फील हो रही है को आप कि अ मुंद्र फटपन bunu इसका मतलब है जो किट को जरें स्टेबल नहीं है आप कास्टर की एक पॉइंट पर कनेक्टीड वाज्द यgy decided सोरे सेब्स वारी अर्ष जसकी वजह से हमारा जो सॉटन्द स्वाइज का रहां भलत पढकर है फट पन आरही उसमें पहले हम वाठीच को टेस्ट करेंगे कि साॉंड आप डाउन हों रही है या नहीं हो और उसके बाद हम इस वायर को कपैसिटर के नेगिटिव पॉइंट के साथ सॉल्ड कर देंगे और हमारी यह प्रॉब्लम सॉल्ड हो जाएगी तो सबसे पहले हम वाल्टेज को टेस्ट कर लेते हैं गाइस अब हम अपने मीटर को वाल्ट पर सेट करेंगे और अब हम इस पॉ पॉइंट सिक्स वाल्टेज देखने को मिल रहे हैं अब हम सॉंग को प्ले करवाएंगे और टेस्ट करेंगे कि हमारे जो वाल्टेज हैं वो 22 से 23 के दर्म्यान रहेंगी या फिर कम होके अंस्टेबल हो जाएंगे edsat घाएंगे सकते हैं कि जैसे जैसे हम लोड डाल रहे है हमारे वाल्टेज फलक्चुेट करना स्टार्ट हो गए हैं अच्छ आपड़एंगे हैं जैसे हमारे वाल्टेज अपडाउन हो रहे हैं फलक्चुेट करने हैं है जाइज अब हम माइनेस वायर को कैपेस्टर के साथ किनेक्ट करेंगे और चेक करेंगे कि हमारे जो वोल्टेज हैं वह स्टेबल रहेंगे या नहीं सौंड को प्लाइए करवाने बार अब हमका पैस्टर के साथ वायर को किनेक्ट करने लगे हैं गाइज आप देख सकते हैं हमने वायर को किनेक्ट करवाया और हमारे वाल्टेज 25 के राउंड बाउट पहुंच चुकी हैं और आप मड़े वाल्टेज अगे 19 पर आ गए है गाइज आपने देखा कि कैस्टर हमारे वाल्टेज को स्टेबल करता है और हमारे अम्प्लिफाइर को परफेक्टली वाल्टेज प्रोवाइड करता है जिसके बाद हमारा साउंड क्लियर हो जाता है गाइज अब हम इस वायर को यहां पर सॉल्ड कर देंगे और हमारी प्र प्रॉब्लम है तो वहां पर आप का पैस्टर को इंस्टॉल करें आपकी हमिंग की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी को प्ले करके इसको री टेस्ट करेंगे गाइज हमारे हमिंग की प्रॉब्लम कंप्लेटली खतम हो चुकी है हमारे हमिंग की प्रॉब्लम कंप्लेटली खतम हो चुकी है अब आप दोबारा वॉल्टेज को टेस्ट करेंगे कि हमारे वाल्टेज स्टेबल हुए या नहीं वह लेकिन गरांटीट बात हमारे वाल्टेज स्टेबल हो चुकी है गाइस आप देख सकते हैं हमारे जो वाल्टेज है वो 25.8 है जो स्टेबल हो चुकी है और इस ट्रिक को यूज़ करके आप अपने हमिंग की प्रॉब्लम को सॉल्ब कर सकते हैं गाइस आप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगे अगर आपको आज की वीडियो पसंद